आप, atishi और अरविंद, आजकल यही तीन ऐसे नाम हैं जो सुर्खियों में हैं। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि कल जब atishi ने अपना कामकाज संभाला तो हमने देखा कि सीएम ऑफिस में atishi के ठीक बगल में एक कुर्सी रखी हुई थी और वो थी सीएम की कुर्सी। atishi ने उसके बगल में एक कुर्सी लगाई और वहां पर उसने पदभार ग्रहण किया। atishi ने उसके बाद जो कहा वो सबको सुनना चाहिए। atishi ने कहा कि देखिए, मैं तो भरत की भूमिका में हूं और भरत की भूमिका के साथ मैं दिल्ली का राजकाज संभालूंगी। चार महीने बाद इलेक्शन होने हैं और चार महीने का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि चार महीने के बाद मुझे पूरा विश्वास है कि दिल्ली की जनता अरविंद केजरीवाल को एक बार फिर से जिताकर लेकर आएगी और ये जो बगल वाली कुर्सी है उस पर अरविंद केजरीवाल बैठेंगे।
आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाला है, जिम्मेदारी संभाली है। आज मेरे मन की वही व्यथा है जो भरत जी की थी जब भगवान श्री राम चौदह वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन संभालना पड़ा। जिस तरह भरत जी ने चौदह साल तक भगवान श्री राम की खड़ाऊ रखकर अयोध्या का शासन संभाला, उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाऊंगी।
अब आप ये समझिए कि atishi, जो कि अब दिल्ली की मुख्यमंत्री हैं, जिसको लेकर बहुत सारी बातें सामने आ रही थी कि atishi को ही आखिर मुख्यमंत्री के लिए क्यों चुना अरविंद केजरीवाल ने या मनीष सिसोदिया ने इनके नाम को आगे क्यों बढ़ाया, तो अब बिल्कुल साफ हो गया है कि atishi भरत की भूमिका में है। कुछ लोग कठपुतली मुख्यमंत्री भी atishi को कह रहे हैं। अब ऐसे में अगर atishi इस तरह का बयान देती है तो फिर ये बात और पुख्ता हो जाती है। अरविंद केजरीवाल इस वक्त हरियाणा इलेक्शन में व्यस्त दिखाई दे रहे हैं और वो लगातार, अ, जो आप है उसका विस्तार कर रहे हैं, क्योंकि पिछले काफी सालों से हमने देखा कि आप पार्टी के कई बड़े नेता जेल की हा-, हवा खा चुके हैं, वहां से निकले। हालांकि अब वो कह रहे हैं कि वो अपने आप को इनोसेंट प्रूफ करेंगे, जनता के बीच में जाएंगे, लेकिन इस दौरान पार्टी जो है उसको बहुत ज्यादा खामियाजा भुगतना पड़ा। दिल्ली की जनता भी इस बीच आम आदमी पार्टी से काफी नाराज दिखाई दी। अब इसी कमी को अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, तमाम उनके बड़े नेता या, या फिर अब atishi की बात कर ली जाए जो कि मुख्यमंत्री इस वक्त हैं, वो उस डैमेज कंट्रोल को पूरा करने की कोशिश कर रही है। atishi कह रही है कि अब देखिए कोई कामकाज दिल्ली का नहीं रुकेगा। जिल-, दिल्ली की जो जनता आम आदमी पार्टी पर विश्वास करके लेकर आई थी, अब वो सारे वादे एक बार फिर से पूरे होंगे और चार महीने बाद इलेक्शन है। और अगर जिन दिल्ली की जनता को हम पर विश्वास है, हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था जिस तरह से हमने कायम की, या फिर हमने जिस तरह से एजुकेशन दिया दिल्ली की जनता को, या बहुत सारे ऐसे काम किए, मुफ्त में बिजली पानी का, का काम हमने किया, अगर उस पर विश्वास करती है जिल-, दिल्ली की जनता तो वो हमें चुनकर जरूर लेकर आएगी। लेकिन दूसरी तरफ जो दूसरी कुर्सी है उसको लेकर बहुत ज्यादा विवाद है। उस दूसरी कुर्सी को लेकर भी बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें कर रहे हैं।
देखिए, कुछ लोगों का मानना है कि जिस कठपुतली सीएम की बात atishi को लेकर हो रही थी वो सच साबित हो रही है। और दूसरी बड़ी बात है कि ये संविधान के खिलाफ भी है। हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर अरविंद केजरीवाल ने atishi का नाम आगे बढ़ाया है तो ऑब्वियस सी बात है कि atishi अरविंद केजरीवाल को लेकर तमाम तरह के कसीदे पढ़ेंगी, उनको लेकर लॉयल दिखाई देंगी, क्योंकि आज अगर जिस भूमिका में atishi पहुंची है वो उसकी कहीं ना कहीं then Arvind Kejriwal है। अरविंद केजरीवाल ने जिस तरह से atishi को आगे बढ़ाया, दिल्ली की मुख्यमंत्री बनाया, तो फिर अब atishi उनको लेकर तमाम तरह की बातें कर रही हैं। दूसरी तरफ अगर केजरीवाल की बात की जाए तो उनका कहना है कि देखिए, हमने एक सशक्त महिला मुख्यमंत्री दिया है दिल्ली को और इसमें कोई दो राय नहीं है। atishi एक पढ़ी लिखी महिला है, वो अच्छी प्रशासनिक समझ भी रखती है। अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया के जेल जाने के बाद उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से दिल्ली में कई ऐसे बड़े विभाग थे, ऐसे मंत्रालय थे जो उन्होंने संभाला, तो इसमें कोई दो राय नहीं, एक अच्छी महिला मुख्यमंत्री मिली है। लेकिन क्या ये सिर्फ एक पपेट बनकर रह जाएंगी? क्या हमेशा यही कहेंगी कि अरविंद केजरीवाल ही आगे आने वाले दिनों में मुख्यमंत्री होंगे? क्योंकि अगर अगला पिछला इतिहास देख लिया जाए तमाम राज्यों का, तो बहुत सारी बातें कहकर मुख्यमंत्री बनाई गई थी, जब कई जगह के राज्यों के मुख्यमंत्रियों को अपने पद से इस्तीफा किन्हीं ना किन्हीं कारणों से देना पड़ा था। उसके बाद हमने देखा कि शुरुआत में तो खूब कसीदे पढ़े गए, उसके बाद पता चला कि बगावत हो गई और मुख्यमंत्री जिसे बनाया गया वही आ, कह सकते हैं कि जो पहले वाले मुख्यमंत्री थे उनके लिए खतरा बन गए। अभी सिर्फ ये रामायण पॉलिटिक्स हो रही है क्योंकि भरत, राम और तमाम तरह के हनुमान की बातें हो रही हैं, या फिर आगे आने वाले दिनों में कुछ और सीन दिखाई देगा? क्या atishi एक पढ़ी लिखी मुख्यमंत्री के तौर पर अगर दिल्ली की जनता उनको एक्सेप्ट करती है तो क्या atishi आगे वाले दिनों में मुख्यमंत्री होंगी? हम इसलिए भी ऐसा कह रहे हैं क्योंकि पिछला इतिहास भी कहता है और साथ ही साथ अरविंद केजरीवाल के लिए कहा यह जा रहा है कि वो राष्ट्रीय पार्टी बनाने की तरफ आपको लेकर अग्रसर हैं। वो हो सकता है कि आप केंद्र की राजनीति में सक्रिय हो जाएं। ऐसे में अगर एक बार फिर से दिल्ली की जनता आपको लेकर आती है तो हो सकता है कि अगर atishi पर लोगों ने विश्वास जताया तो atishi जो होंगी वो मुख्यमंत्री का चेहरा बन सकती है और केंद्र की राजनीति में अरविंद केजरीवाल सक्रिय हो सकते हैं। तो बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन देखना यह होगा कि जिस कुर्सी को लेकर बगल में atishi बैठी हुई हैं, क्या वहां पर आने आगे वाले आगे आने वाले दिनों में अरविंद केजरीवाल बैठेंगे या फिर atishi ही से कंटिन्यू करेंगी। पार्टी में इसके बाद क्या कुछ होगा, इस पर लगातार हमारी नजर बनी हुई है।